Hello friends, I am Shivi and welcome back to Shivi's EDUStudio. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ important questions for class 2 maths olympiad. ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिनसे आपको किसी भी maths Olympiad में हेल्प हो सकती है, हेल्प मिल सकती है। चलिए देखते हैं first question, largest two digit number is. सबसे पहले देखिए हमें यहाँ पर टू डिजिट पूछा है तो ऑप्शन सी और ऑप्शन बी नहीं आएंगे क्योंकि इनमें थ्री डिजिट नंबर है। Now largest two digit number तो वो होता है 99, और अगर हम यहाँ पे भी देखें तो 89 और 99 में से ग्रेटर 99 ही है, so option D is correct. If triangle plus triangle plus circle is equals to 38 and triangle is equals to 12, then the value of circle is. अब देखिए एक ट्रायंगल की वैल्यू है 12, यहाँ पर हमारे पास दो ट्रायंगल है तो that means 12 plus 12, हम ट्रायंगल की जगह 12 उसकी वैल्यू रख देंगे, plus circle is equals to 38, 12 plus 12 24 plus circle, 24 plus circle is equals to 38। Now अब सर्कल की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम 38 में से 24 को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो सर्कल की वैल्यू हमारे पास मिल जाएगी 38 minus 24, 14. So option B is correct. Which figure is half shaded? तो अब इसको क्वेश्चन को देखते ही हमें पता चलता है कि ऑप्शन सी में ये जो सर्कल है ये हाफ शेडेड है। Identify the missing digit. अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हमें वैल्यूज पुट करके ही देखना होगा कि मिसिंग डिजिट क्या है। तो अब यहाँ पर हमारे पास 608 है और उसमें से हम कोई नंबर सब्ट्रैक्ट करते हैं जिससे हमारे पास आंसर आता है 160। तो that means कुछ 300 400 के आसपास ही 3 या 4 ही नंबर आएगा। ये हम एस्टिमेट क्वेश्चन को देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो चलिए 3 और 4 की वैल्यू पुट करके देखते हैं। 608 माइनस 348, 348, यहाँ पे हम 3 रख देते हैं तो ये आ जाएगा 260 एंड हमें आंसर में 160 रखा है। अब हम 608 माइनस 448 करते हैं, 4 पुट करते हैं, which is equals to 160. That means option D 4 is correct. Question 5, how many times 8 is 64? मतलब 8 को हम कितने टाइम्स मल्टीप्लाई करें, 8 की टेबल में 64 कितने टाइम्स आते हैं। तो अगर हम 8 की टेबल बोलेंगे तो 8 आता है, 8 की टेबल में 64 आता है 8 times. So option C is correct.
Sonu fell asleep for 3 hours at 11:30 PM. At what time did she wake up? तो अगर 11:30 PM हो रहे हैं तो उसके बाद 12:30 AM time change हो जाएगा। PM और AM में कंफ्यूज होता है। तो अगर 12:30 PM है यानी कि रात के 11:30 बज रहे हैं, तो उसके बाद जब मिडनाइट स्टार्ट हो जाएगी तो AM लगेगा। तो that means 12:30 AM पर 1 आवर, 1:30 AM पर 2 आवर्स एंड 2:30 AM पर 3 आवर्स हो जाएंगे। That means वो ऑप्शन बी 2:30 AM पर उठी। Find the odd one out. अब यहाँ पे क्या हो रहा है अगर हम देखें तो यहाँ पर option B odd one out है। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर लाइंस इंटरसेक्ट, इंटरसेक्ट नहीं कर रही है, एक दूसरे को क्रॉस नहीं कर रही है। ऑप्शन सी में भी क्रॉस नहीं कर रही है और ऑप्शन डी में भी क्रॉस नहीं कर रही, बट ऑप्शन बी में लाइंस एक दूसरे को इस पॉइंट पे क्रॉस कर रही है। So it is the odd one out. Achievers section, ये ऐसा सेक्शन है जिसमें पूरे पेपर पे पूरे एग्जाम के सबसे टफेस्ट क्वेश्चन आते हैं। चलिए इनको सॉल्व करते हैं। Kunal went for shopping and bought one handbag, two trousers and one cap. He gave 100 rupee note and two 200 rupees note to the shopkeeper. How much amount of money will he receive back? Well, सबसे पहले हम कैलकुलेट करते हैं कि उसका टोटल बिल कितना हुआ। वन हैंडबैग 70 रुपीज़ का है, यहाँ पर लिखा है। टू ट्राउजर्स, एक ट्राउजर 175 का है तो टू ट्राउजर्स होंगे 175 और 175 and one cap, cap is for 45 rupees. अब हम इन सबको ऐड कर लेते हैं। 5, 1 कैरी, 26, 2 कैरी, 4, इसका उसका टोटल बिल बन रहा है। अब उसने शॉपकीपर को कितने पैसे दिए? 100 rupees note and two 200 rupees note. 100 plus 200 plus 200, 500 rupees उसने शॉपकीपर को दिए। तो अब हम, हमें देखना है कि उसके पास कितना मनी वापस आएगा। तो हम कर लेंगे 500 माइनस 465, 35 रुपीज कुणाल के पास वापस आए। So option D is correct. Match the following. 4 tens plus 12 ones plus 10 ones. 4 tens मतलब 40, 12 वंस मतलब 12 एंड 10 वंस मतलब 10। इसको ऐड कीजिए 62। तो ये यहाँ पर 3 से मैच हो रहा है। पी का फर्स्ट है, पी का थर्ड है, तो ये दोनों नहीं होंगे क्योंकि इसमें पी को फर्स्ट से मैच किया है। सी और डी में से हो सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। 2 टेंस लेस देन 95, मतलब 95 माइनस 2 टेंस यानी कि 20, 75। तो ये फर्स्ट वाले से मैच हो रहा है जो कि हमें दे रखा है ऑप्शन डी में, सो इट इज करेक्ट। आगे का भी हम एक बार देख लेते हैं। Place value of 6 in 562। यहाँ पर 6 कौन सी प्लेस पे आ रहा है? टेंस प्लेस पे, तो दैट मीन्स उसकी वैल्यू, प्लेस वैल्यू हो गई 60। ये फोर्थ वाले से मैच हो रहा है। And next 30 less than the largest 2 digit number. Largest 2 digit number हमने फर्स्ट क्वेश्चन में भी देखा था, 99 होता है, माइनस थर्टी सिक्सटी नाइन, तो ये सेकेंड वाले से मैच हो रहा है एंड ये करेक्ट ऑर्डर हमें ऑप्शन डी में दे रखा है, so it is correct. Last question, the height of a tree at the end of each month is shown here in the table. In which month the height of the tree increases the most? चलिए हम देखते हैं कौन से मंथ में कितनी हाइट इंक्रीज हुई। मई मंथ में इसकी हाइट थी 12 और फिर हो गई 30, तो कैलकुलेट करने के हम क्या करेंगे, 30 माइनस 12 18। मई मंथ में 18 सेंटीमीटर हुई। जून मंथ में 45 हाइट थी एंड पहले 30 थी, तो माइनस कर लेंगे 15। जुलाई में 64 उसकी हाइट हो गई थी और पहले 45 थी, देखते कितनी इंक्रीज हुई सब्ट्रैक्ट करके 19। अब देख लेते हैं अगस्त में हाइट 88 थी और उससे पहले वाले मंथ में 64 थी, तो अब हम इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं 24 centimetre. And last सितंबर मंथ में 109 हाइट हो गई थी और पहले कितनी थी 88, तो सब्ट्रैक्ट कर लेंगे 21। अब हाईएस्ट सबसे ज़्यादा किस में इंक्रीज हुई, 24 अगस्त मंथ में, so option C is correct. Friends ये था मेरा आज का वीडियो, आई होप आपको अच्छा लगा हो। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल Shivi's EDUStudio को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपको डाउट या क्वेरी कुछ भी हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन में भी कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।